नमस्कार दोस्तों मैं कृष्णा घोष आप सभी लोगों फिर से और एक बर स्वागत है आप लोग का चैनल हाउकनाई हिल्प यू में तो जैसे कि मैं डेली बेसिस पे आप सभी इंजिनियर्स के लिए रोध जॉब आपडेट लेके आ रहा हूँ तो आज का ये जो जॉब आपडेट है आप में से जितने भी सारे विटेक या फिर एम टेक के आप लोग मेकनिकल इंजिनियर्रिंग डिपर्मेंट से हैं मतलब आज का जॉब आपडेट ओल्ली फॉर मेकनिकल इंजिनियर्रिंग डिपर्मेंट वालों के लिए है तो यह जो job update है एक private organization है एक multinational company Siemens की तरब से आ रहा है Siemens जो आपका all India basis पे इनका बहुत सरे जगा में एक multinational company बहुत सरे plant है तो इनकी तरब से permanent job का एक offer आया है इनका career section पे इसका update दिया गया है solution engineer गुरगाओ location पे आपका यह जो job है इसका posting रहेगा अगर आपका यहाँ पे selection होता है तो आपको permanent basis पे Siemens की तरब से यह offer दिया जा रहा है इस job role के लिए आपको यहाँ पे मांगा गया है bachelor's degree मतलब आपका B.Tech या फिर B.E. complete होना पड़ेगा आइदार आपने M.Tech या कोजी master of engineering के उपर आपने complete करके रखे तो आप इस post के लिए apply कर सकते हैं देखिए यहाँ पे एक specialization भी mention किया हुआ है specialization है power plant engineering के उपर अगर आपका specialization है तो आपको special preference दिया जाएगा experience जो यहाँ पे मांगा गया है 0 to 5 years का relative work experience मतलब 0 to 5 words आपको अगर एकदम से फ्रेशास candidate है तो भी आप इस post के लिए apply कर सकते हैं इसके साथ-साथ अगर आपका experience है तो आपको special preference यहाँ पे दिया जाएगा मैं आप लोगों को बताना चाहतू apply कैसे करना है यहाँ पे यह जो location है गुर्ग्राम दिल्डी एनर्सी location पे आपका यह job है surrounding इसको आपको सीमेंस लिमिटेड का यह जो job offer किया जारे है description पे आपको एक link मिलेगा जिस link पे click करने के बाद आपको इस job के बड़े में details में हरे एक जानकरी मिल जाएगा और आपको इस post में apply करने के लिए apply now बोल के जो section है just आपको हाँ पे click करना है apply now बोल के section पे जब ही आप click किजेगा आपके सामने next open मतलब next जो page है यह open हो जाएगा यहाँ पे आपका email id और password मांगा जाड़ा है not a user आपको first time यहाँ पे registration करने के लिए इनकी website पे मतलब Siemens का जो official website है यहाँ पे खुद को register करना पड़ेगा तो आपको not a user बोल के इस section पे click करना है और उसके बाद आपका खुद का registration process को complete करना है देन आपको इस post के लिए apply करना पड़ेगा अगर कोई भी दिक्कत होता है कोई भी problem होता है तो आप लोग comment कीजेगा मेरा कोसिस रहेगा next कोई भी वीडियो के दोरा आप लोग को उसका solution देने के लिए मैं आप सबसे और एक चीज़ कहना चाता हूँ देखिए आप लोग कोई भी department से वीडियो को देख रहेए आप लोग comment कीजेगा मैं daily basis पे उसी सारे department के हिसाब से आप लोग को job update देने की कोशिस करेंगे आप सब के लिए मैं facebook पे एक group बना के रखे जिस group में अगर आप लोग join होते तो daily basis पे private से शुरू करके government हर एक job update आप लोग को मिल जाएगा और आप लोग चाहे तो मेरे सत्थ टेलिग्रम पे भी जूर सकते link description पे available है thank you